पूर्व जिला पंचायत सदस्य और भाजपा नेता को दी जा रही जान से मारने की धमकी। भाजपा नेता कृष्ण कुमार गुप्ता उर्फ रामू ने प्रशासन पर सुरक्षा न देने का लगाया आरोप। Facebook मैसेंजर के द्वारा गाली गलौज करते हुए मैसेज और ऑडियो भी आया सामने। आपको बताते चले कि इससे पहले भी कृष्ण कुमार गुप्ता पर तीन बार हमला किया जा चुका है, जिसका धारा 307 के तहत कोर्ट में मुकदमा चल रहा। इसके बारे में बताते हुए पूर्व जिला पंचायत सदस्य और भाजपा नेता कृष्ण कुमार गुप्ता रामू ने बताया कि मुझे 22 मई की रात को करीब डेढ़ बजे फोन आया। एक बार फोन रिसीव ना करने पर दोबारा फोन आया तो मैंने उठाया। सामने जो भी व्यक्ति बात कर रहा था उसका लहजा बहुत ही बेकार रहा और तो और गाली गलौज देते हुए उसने मुझे जान से मारने की धमकी भी दी। तो मैंने फ़ोन ऑफ कर दिया और कुछ देर के बाद जब मैंने फ़ोन ऑन किया तो फिर से उसका कॉल आने लगा। ऐसे में मैंने थाना अध्यक्ष को कॉल किया और पूरी बात बताई।
मुझे 22 तारीख की रात को एक बज के सत्ता पच्चीस मिनट पर पहला फ़ोन आया तो हमने सो के उठे, नहीं उठा पाए, फ़ोन कट गया। फिर दोबारा जब फ़ोन आया तो उस पर सिर्फ बदतमीजी से बात करना शुरू किया, जान से मारने की धमकी देना शुरू किया। उसके लहजा एकदम जैसे अपराधी टाइप का लग रहा था बोलने का।
कृष्ण कुमार गुप्ता ने कहा कि थाना अध्यक्ष ने भी मुझे फ़ोन ऑफ करने का या नंबर को ब्लैक लिस्ट में डालने की सलाह दी, तो मैंने मोबाइल बंद कर दिया और सो गया। सुबह उठकर मैंने इसकी जांच की तो पता चला वह Facebook से ऑडियो कॉल कर रहा था।
फिर हमने फिर फ़ोन स्विच ऑफ कर दिया, फिर हमने चालू किया तो फिर उसका फ़ोन आया तो हमने माननीय एसओ साहब को फ़ोन किया एक चौवालीस पर, तो उन्होंने कहा या तो मोबाइल स्विच ऑफ कर दीजिए या तो ब्लैक लिस्ट में डाल दीजिए। फिर उस, उसी पर फिर दूसरे मोबाइल पर हमारे फ़ोन आ रहा था उसका, तो हमने कहा कि सर फ़ोन उसका आ रहा है, कहा मोबाइल बंद कर दीजिए, तो हमने मोबाइल बंद करके रख दिया। सुबह मैंने एप्लीकेशन दिया, लेकिन हमें ये जानकारी नहीं हो पाई थी कि वो वीडियो Facebook ऑडियो कॉल से बात कर रहा।
उन्होंने यह भी बताया कि मैंने अपने बेटे से इसके बारे में जानकारी प्राप्त करने की कोशिश की तो यह भी पता चला कि पिछले दो दिन से वह मेरे Facebook पर तरह-तरह के मैसेज कर रहा था, जिसमें उसने अपशब्दों का भी प्रयोग किया था। और इतना ही नहीं, उसने एक ऑडियो भी मुझे भेजा है जिसका रिकॉर्ड मेरे पास है।
आ, कल मुझे 27 तारीख को शाम को छः बज के सत्तावन मिनट पर फ़ोन किया तो हमने तुरंत अपने दूसरे मोबाइल से उस, उस मोबाइल का फ़ोटो ले लिया।
जब वो फोटो लेने के बाद वो जब अपने लड़के को दिखाए तो कहा पापा ये Facebook ऑडियो कॉल फ़ोन आ रहा है। जब उसका मैंने जब ऑडियो कॉल जब अपने मोबाइल एप्पल के मोबाइल में खुलवाया तो उसको उस पर दो दिन से मनमान गाली अब मैसेज कर रहा है फ़ोटो का।
कृष्ण कुमार गुप्ता ने इस प्रकरण को उनकी हत्या की साजिश बताते हुए कहा कि यह जरूर किसी माफिया का काम है जो मेरे पॉलिटिकल करियर को खत्म करना चाहता है और मेरे हत्या की साजिश रच रहा है।
यही तो मुझे समझ नहीं कि ये कोई माफियाओं का काम है। मेरे राजनीतिक क्षेत्र को देखते हुए ये मुझे दबाना चाहते हैं या मेरी हत्या कराना चाहते हैं।
वहीं प्रशासन से किसी प्रकार की मदद मिली है या नहीं, इस पर उन्होंने कहा कि प्रशासन से मुझे कोई मदद नहीं मिली है। मैंने गनर की भी मांग की, लेकिन कोई सुनवाई नहीं की गई। प्रशासन जान के भी अनजान बन रही और इस बात को संज्ञान में नहीं ले रही है।
मैंने प्रशासन से भी सुरक्षा मांगा था, लेकिन आज तक वो मुझे नहीं दिए, जिसमें माननीय उच्च न्यायालय हाईकोर्ट ने भी आदेश दिया है नियम नियम के तहत। उसके बाद हमने सीपी साहब को मैंने एप्लीकेशन दिया, पूरे निजी सुरक्षा में मांग रहा था पच्चीस परसेंट पर, और उन्होंने उनके स्टेनो पाठक जी ने बताया कि आप सीपी साहब बोले कि आप पहले बात कर लीजिए, देना कि नहीं देना सुरक्षा। तो उनके स्टेनो बात किए पाठक जी एल में, एल के विभाग के अधिकारी बोले कि नहीं सर उनको देना है, एक हफ्ता रुक जाइए और रिपोर्ट पहुंच जाएगी। जब हमने एक हफ्ता बाद सीपी साहब के कार्यालय में पहुंचे अपने वकील को लेकर, तो सीधे कह रहे हैं कि आपको सुरक्षा नहीं दी जाएगी, आपके आपके खिलाफ रिपोर्ट गलत आया है।
वहीं पूर्व जिला पंचायत सदस्य और भाजपा नेता ने यह भी बताया कि इससे पहले भी 2020 में उन पर हमला हुआ था। कई बार हमले भी हो चुके हैं और तो और पुलिस प्रशासन की सुरक्षा के बीच भी हमला हो चुका है।
इसके पहले भी हमारे पास 2020 में भी हमला हुआ है। जिस दिन मैं अपने घर में कैमरा लगवाया उसी दिन वो धमकी देकर गया था। राजनीतिक द्वेष चली रहा, तीन सौ मुकदमा चल रहा है, न्यायालय में विचाराधीन है तीन सौ सात का। पुलिस सुरक्षा में भी हमारे ऊपर हमला हुआ है।
और इसके अलावा कोर्ट में भी 307 के तहत केस चल रहा, जिसका फैसला आने वाला है।
आ, हमारे लास्ट फाइनल मुकदमा चल रहा है इस वक्त तीन सौ सात का
कौन सा कौन सा मुकदमा चल रहा है इसमें? अच्छा।
फाइनल बहस लगा हुआ है, पंद्रह बीस दिन के अंदर वो इसका आ जाएगा।
हम्म। क्या ये धमकी उसी संबंधित तो कुछ ऐसा नहीं है?
ये तो मुझे नहीं कर सकते हम, लेकिन जिस तरह से लहजा बोल रहा है, हमारे राजनीतिक वर्चस्व को अपना Facebook फोटो मांगता हो, बहुत तुम उड़ रहे हो, तुम्हारा काट दिया जाएगा, फोटो टांग दिया जाएगा फोटो पर,
हम्म। हम्म। अच्छा, इस तरह धमकी दिया जा रहा है।
धमकी दिया जा रहा है सर। और गाली तो सर ऐसे दे रहे हैं धमकी, वो साफ शब्दों में बोल रहे हैं कि अभी ऑडियो कॉल पे भी उसका रिकॉर्ड किए हैं दूसरे मोबाइल से, उस पर साफ शब्दों में दिया हमारे पास है, वो भी आपको दिखा दे रहे हैं हम।
तो प्रशासन हम्म।
प्रशासन को इसका जिम्मेदार ठहराते हुए कृष्ण कुमार गुप्ता ने कहा कि कई बार वरिष्ठ अधिकारियों और प्रशासन से सुरक्षा मांगने के बाद भी मुझे सुरक्षा नहीं दी गई। मैंने मुकदमा दर्ज कराया तो है, लेकिन जिस प्रकार से इसकी सुध ली जा रही है, मैं उससे संतुष्ट नहीं हूँ और यदि मुझे कुछ होता है तो मेरी हत्या का पूरा जिम्मेदार प्रशासन होगा।
हाँ, अपने वरिष्ठ अधिकारी से फिर मिलेंगे, हमारी सुरक्षा का ध्यान दे। अगर हमारी हत्या होती है इसमें सारा दारोमदार प्रशासन का होगा।
वहीं पूर्व जिला पंचायत सदस्य और भाजपा नेता कृष्ण कुमार गुप्ता उर्फ रामू ने प्रशासन से यह मांग भी की कि प्रशासन मुझे सुरक्षा प्रदान करे, क्योंकि मैंने प्राइवेट सुरक्षा ली है, प्रशासन की ओर से मुझे कोई सुरक्षा नहीं दी गई और जिस प्रकार से मुझे धमकी दी गई है, मेरा बाहर निकलना मुश्किल हो गया है। मेरा पूरा परिवार दहशत में है और इसको लेकर मैं पुलिस के वरिष्ठ अधिकारियों से भी मुलाकात करूंगा और इस मुद्दे को संज्ञान में लेते हुए इस पर कार्रवाई करवाऊंगा।
घेरा मिला था?
पहले मुझे सर सुरक्षा मिला था, अभी मुझे नहीं पता सर, मुझे बस सिर्फ साक्षी सुरक्षा मिला है कोर्ट आने जाने के लिए।
तो क्यों क्यों हटा दिया गया फिर?
क्या मेरी हत्या सिर्फ कोर्ट आने जाने के वक्त होती है, इसके बाद नहीं हो सकती? ये तो प्रशासन बताए ना मुझे, क्या मुझे कोर्ट जानते ही वह हत्या होगा, फिर आते वक्त नहीं होगा, उसके बाद मुझे घर पर नहीं होगा, बाहर नहीं होगा, हम क्षेत्र में ना निकले। जिस तरह से धमकी दिया जा रहा है, मैं क्षेत्र निकलना हमारा पहाड़ हो गया है, पूरी परिवार हमारा दहशत में है।
तो आप वरिष्ठ अधिकारी से मिलेंगे आप?
हम आज वरिष्ठ अधिकारी से मिलेंगे, कल सुबह फिर जाएंगे उनके मिलने के लिए।